अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ चटपटे चटखारेदार kabab की रेसिपी शेयर करने वाले हैं। अगर आपको बाज़ार वाले kabab जो ठेलों पे बिकते हैं खाना पसंद है तो इस kabab की रेसिपी को आप मेरे कहने पे एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही मज़े के बनते हैं। ठंडी के मौसम में बारबेक्यू करने का और खाने का मज़ा ही कुछ और होता है, लेकिन बड़े बड़े शहरों में बारबेक्यू की फैसिलिटी नहीं होती है। तो आप इस चटखारेदार kabab को ज़रूर ट्राई करें फैमिली के साथ, बहुत ही मज़े के बनते हैं। इस ठंड के मौसम में गरम गरम kabab को आप ताज़े पुदीने, धनिए की चटनी, प्याज और नींबू के साथ खाएं, बहुत ही मज़े के लगते हैं। चाहे शाम की चाय पे बनाएं, चाहे डिनर में पूरी पराठे के साथ खाएं, रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने 500 ग्राम कीमा ले लिया है। आप इसे बीफ या मटन जिसमें भी चाहे बना सकते हैं, लेकिन बारीक कीमे का इस्तेमाल करें। मशीन में से आप दो बार निकालें कि बारीक कीमा रहे और कीमे में फ़ैट ज़रूर डलवाइएगा। दस परसेंट आधा किलो कीमे में कम से कम दस परसेंट फ़ैट होना चाहिए, जिससे kabab बहुत ही जूसी बनेंगे और खाने में भी मज़े के लगेंगे। अब इसमें हमने कुछ मसाले डालना है, जिसमें दस तेज़ वाली मैंने हरी मिर्च ली है। मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। और बीस लहसुन के जवे ले लिए, दो इंच का अदरक का टुकड़ा लेके बिना पानी डाले मिक्सर में हम इसे पीस लेंगे। हमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। इसे अच्छी तरीके से आप मिक्सर में क्रश कर लें। अब मैंने इसे क्रश करके डाल दिया है। अब दो मीडियम साइज़ की प्याज को भी बारीक बारीक चॉप करके इसे मैंने पानी निचोड़ लिया है। हमें ना कीमे में भी पानी नहीं रहना चाहिए और प्याज में भी नहीं, तो इससे हमारे kabab फ्राई होते वक्त फूटेंगे नहीं। अब इसमें आधा चाय का चम्मच कुटी लाल मिर्च डाल दी, ये तेज़ वाली है। एक चाय का चम्मच मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है। अब एक टेबल स्पून एक खाने वाला चम्मच कुटा हुआ धनिया डाल दें और एक चाय का चम्मच इसमें मैंने भुने ज़ीरे का पाउडर डाल दिया है। अब इसमें दो चुटकी आप खाने वाला सोडा डाल दें। ये गोश्त में गलावट का काम भी करेगा और जब हम kabab फ्राई करेंगे तो हमारे kabab सुकड़ेंगे नहीं। अक्सर हम kabab फ्राई करते हैं तो बहुत ज़्यादा मटन श्रिंक हो जाता है, इससे आपके kabab सुकड़ेंगे नहीं और kabab गलाने में भी खाने का सोडा काम करता है। अब एक चाय का चम्मच बारीक सौंफ डाल दिए हैं। बड़ी सौंफ का इस्तेमाल नहीं करिएगा, बारीक सौंफ का इस्तेमाल करें। और नमक डाल दें अपने टेस्ट के हिसाब से। मैंने एक टीस्पून डाला है। हाफ़ टी स्पून इसमें मैंने काली मिर्च का पाउडर डाल दिया और हाफ़ टी स्पून घर का गरम मसाला पाउडर। मैं तमाम मसालों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप वहां से देख लेना। अब सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। उसके बाद तीन ब्रेड के स्लाइस को मैंने मिक्सर में ग्राइंड करके उसके क्रम्स बना लिए, इसे डाल देंगे। और एक अंडे को हमने फेंट के डाल देना है और थोड़ा सा कटा हुआ एक मुट्ठी के करीब हरा धनिया डाल दें। अब तमाम चीज़ों को बहुत अच्छे से हमें मिक्स करना है।
इसे हम बिल्कुल Street Style में ही फ्राई करेंगे। अब kebab को मैंने बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसे मैरिनेट होने के लिए रख दिया था। इसे मैंने दो से ढाई घंटे तक के लिए मैरिनेट किया। जितना मैरिनेट होगा उतना ही मज़े का लगेगा। इसे मैंने फ्रीज में रख दिया था, फ्रीज़र में नहीं रखना है। अब kebab को हमने दोबारा से मिक्स करके इसकी टिकिया बनाएंगे। हमें बहुत ज़्यादा मोटी साइज़ की टिकिया नहीं बनाना है, थोड़ी चपटे साइज़ की इसकी टिकिया हम बनाएंगे। किस तरीके से मैं बनाई हूँ आप देखें, इसी तरीके के आप इसकी टिकिया रखें। इस तरीके से गैस पे मैंने तावा रख दिया था, लोहे के तावे में ही मैंने इस kebab को फ्राई किया है और सरसों के तेल का मैंने इस्तेमाल किया। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपको इसका फ्लेवर नहीं पसंद है सरसों का तेल तो आप घर में जो भी ऑयल इस्तेमाल करते हैं कर सकते हैं, लेकिन इससे इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है kebab का। अब kebab को हम डाल देंगे। गैस की आंच को हमें मीडियम रखना है। kebab को हमने हल्का सा कलर आने के बाद थोड़ा किनारे पे कर देना है और ऑयल में हम बाकी kebab को डालते जाएंगे। जिस जितना kebab एक बार में आ सकता है हम तावे में उतने kebab डालेंगे। अब कलर आ गया तो इसे मैंने पलट दिया है। दो से तीन मिनट के बाद गैस की आंच को मीडियम रखिएगा। छः से सात मिनट में ये kebab अच्छी तरीके से फ्राई हो जाते हैं। इस तरीके से कलर आने पे आप इसे पलट दें और इसे हमने किनारों पे लगा के बाकी जगह पे दूसरे kebab की टिकिया डालते जाना है। बिल्कुल इसे हमने Street Style में ही फ्राई किया है। अगर आप नए हैं तो आप थोड़ा-थोड़ा करके भी इसे फ्राई कर सकते हैं। अब इस तरीके से kebab को डालते जाएं। गैस की आंच को हमें तेज़ नहीं करना है, नहीं तो बाकी जो kebab पे कलर आ गया वो जलने का डर रहेगा। अब इस तरीके से कलर आ जाए तो हम इसे निकाल लेंगे। बहुत ही जूसी और बहुत ही मज़े के बनते हैं। गैस की आंच को ना हमें धीमा रखना ना ज़्यादा तेज़, क्योंकि ज़्यादा धीमा रखेंगे तो kebab पानी छोड़ देगा तो खाने में इतने जूसी नहीं लगेंगे। आधा किलो कीमे में आपके पंद्रह से सोलह kebab बहुत ही आसानी से बन जाएंगे। Kebab की मेरी ये रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो मेरी रिक्वेस्ट है कि नीचे दिए हुए लाइक के बटन को आप दबा दें और जो नए आए हैं अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आने वाली हर आसान सी रेसिपी जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और जिन लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। जो भी पकाएं दिल से पकाएं, प्यार से घर वालों को खिलाएं। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ इंशाअल्लाह। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।